आप civil engineering के student है या civil engineer है, survey कर रहे हैं या फिर survey पढ़ रहे हैं या पिछले semester में survey पढ़ चुके हैं और अभी तक शायद आपको survey के basic concept के बारे में पता नहीं चला तो इस video के अंदर इस चोटी सी video के अंदर में आप लोगों को survey के चोटे से concept के बारे मताऊंगो आपको मुकमल समझ आ जाएगी कि survey होता क्या है, हम किसलिए करते हैं, क्यूं करते हैं, किस तरीके से करते हैं हो सकता है कि आप अभी भी survey कर रहे हो, आप instruments करा सर्वे कर रहे हो, लेकिन आप measurements कर रहे हो, लेकिन आपको अभी तक concept clear ना हो कि ये सरवे में कर क्यों रहा हूं और इससे होता क्या है या अगर आप सरवे पढ़ चुके हैं फिर्छले समेस्टर में या फिर आप पढ़ने वाले हैं आगने वाले समेस्टर में तो सरवे आपको बिल्कुल खल ज़ूँगा सबसे पहले आप बात करते हैं What is land survey? यह survey होता क्या है? Civil engineering के अंदर जो हम यह पूरा survey पढ़ते हैं, यह क्या होता है? क्यों पढ़ते हैं? इसकी वज़ा क्या है? तो survey की basic सी, असान सी definition है, इसमें कोई मुश्किल नहीं है, इस सिर्फ definition को देके, मैं आपको यहाँ पर समझाऊंगा, इसमें डरने घबराने की बात नहीं है, survey होता है, इस दा आर्ट अफ डिटर्माइनिंग बाई मैयर्मेंट्स, दर रेलिटिफ पॉजिशन अफ दे पॉइंट्स अफ दे पॉइंट्स अफ दे अर्थ और बीनीथ, मतलब इसका सिंपली यह है, कि पूरे survey के अंदर हमने सिर्फ दो काम करने हैं, असानी से, पहला काम क्या कही है, हमने मैयर्मेंट्स करनी हैं, मैयर्मेंट्स, पेमवाईशे लेनी हैं, एक पॉइंट्स अलेके, दूसरे पॉइंट्स तक, ऐसे पॉइंट्स की, जो आर्टिफिचली दुनिया के ऊपर पड़े हूँ है, जो कि हमें ज़रूत होगी, या फिर नैच्रल पॉइंट्स जो होते हैं, दो पॉइंट्स के बीच में, दो पॉइंट्स के बीच में, अर्थ सर्फिस के बीच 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 आप लें तो यह जो डिस्टन्स आपने नाप है यह दो रेलेटिफ पोजिशन्स थी यह दो रेलेटिफ पॉइंट्स थे इनकी आपने डिस्टन्स मेयर किया यह होता है सर्वे मतलब हम करते क्या है रेलेटिफ पोजिशन्स की जो अर्थ सर्वेस को बर पॉइंट्स है इनके distances find करते है no.1 distance find करते है no.2 elevations find करते है up and down ये उपर नीचे कितने है distance कितना है उपर नीचे कितने है इसके इलावा हम तीसरा angles find करते है कि ये point इस point के मुकाबले में कौन से angle पर पड़ा हुआ है अब ये angle दो किसम कि यहां पर angle है बड़े असान से है एक हमारा पस ओता है horizontal angle यह मेरा हाथ को देखे यह horizontal angle है अगर मैं इस को यू मोड़ा हूं तो यह हमारे पास horizontal angle बन रहा है यहां पर horizontal angle और अब मैं वोर्टिकल अंगल की बात कर रहा हूं यह है इसको मैं vertically move कर रहा हूं आप डाउन तो यह jotka अंगल बनता है यह वोर्टीकल एंगल है फragenल हो नो यह दो एंगल यह डिस्टयंसर और यह व्र्टीकल करते हैं इसके लिए ऐप सब्सक्राइब करते हैं थोड़ी सी चीज़े ए हमारे पस टेप होती है चैन पहती है तोड़ी से यह मचीन's होती है 하aux Technology dishonest हste है उनकी मदष से बस हमने यह 41 करना है यह इंगल करना है यह था निए अरिविय ब्र धिर चीज अर्ची निए इसको के था सर्विय अब करते क्यों यह सारा इतना जो हमने ताऊब की है यह करते क्यों है या distance कूव फाइंड करूं मेरा दिमा खराब है में पागल हूँ जाओं बाइर जा distance फइंड करूं या angle फाइंड करूं या vertical angleplical angle Benud क्रूं में क्यूं करूं इस क्यूं का जो जवाब है कि survey हमOO करते क्यूं है सिर्फ दू कामों के लि Pale Aleương invece नंबर одним अंदर भी plans बनाते हैं ना कि कल मैं यहां पर जाओंगा फिर मैंने वहां पर जाना है फिर मैंने यह पढ़ना है फिर मैंने फॉटबॉल खेलना है मैंने टीवी देखना है फिर मैंने चैटिंग करनी है फिर मैंने फेस्बुक पर टाइम जाय करना है फिर मैंने यूट्यूब के उपर टाइम जाया करना है तो यह आपके दिमाग की प्लाइनिंग है एक तो यह प्लाइनिंग हो गई तो सर्वे के अंदर हम प्लाइनिंग का मतलब लेते हैं उस प्लाइनिंग का मतलब है कि हमने यह सारी इंफॉरमेशन जो अकटीकी डिस्टेंस लिए वर्टिकल रूम है यहां पर वाश रूम है यह डाइनिंग रूम है यह टीवी लाउंज है यहां पर स्टेर केस है यहां पर लॉन है यह कार पोर्च है तो यह चोटा सा प्लान हो गया तो यह हमने जो डिस्टेंस मेयर किये उसकी मदद से यह प्लान बनता है और यह सर्वे का पहला जाए जब तक plan नहीं बनेगा वो हम actual construction उसकी on ground नहीं कर सकते हैं पहले plan बनना ज़रूरी है तो plan बनाने के लिए में measurements चाहिए तो इस measurements को survey कहते है plan बनाते हैं दूसरा मकसद है map बनाना map जो होता है अब यह बड़े scale पर बनता है large scale पर यह पूरे city का map बनाना पूरे country का map बनाना यह पूरे world का map तो यह पूरा map जो बनता है यह सारे distances मयर होते है vertical distances मयर होते है angles मयर होते हैं वो आते हैं फिर उसको process किया जाता है और उस data से information निकाल के या तो plan बनता है या map बनता है यह दो ही मकसद है इसलिए हम survey करते हैं और यही मकसद है survey का तो उम्मीद करता हूँ आपको इस वीडियो के अंदर थोड़ी समझ आगी होगी कि survey होता क्या है actually और यह किया किसले जाता है next videos के अंदर अभी हम नई series शुदू करने वाले है RCC की बहुत जारा students की यहां पर demand आ रही है कि RCC बढ़ाएं reinforced concrete design कि concrete क्या है reinforcement क्या है यह पूरा design किस तरह होता है तो RCC अगले कुछ lectures में मैं आप लोगों को थोड़ा सा बताऊंगा थोड़ा से concepts clear कर नहीं गोश्च करूंगा कि RCC होता क्या है design किस तरह होता है design क्या होता है drafting क्यों यह कुछ information आप लोगों को दूँगा तक ही video पहुंचे और वो survey को सीख पाए मिलते हैं आप से next video के अदर तब तक लिए अपना ख्याल लोकिएगा and thanks for watching